Well hello welcome back, we are doing well. So आप सबको पता होगा कि टाटा ने Tigor ev का face lift वर्जन अनाउंस कर दिया है, तो आज हम उसके बारे में बात करेंगे। और बहुत लोग एक्चुअली हमको पूछ भी रहे थे कि Tigor ev में हमको कुछ अपडेट मिलने वाला है कि नहीं, और टाटा ने वो भी अनाउंस किया है, अगर आपको पता नहीं है तो आज के वीडियो में हम वही बात करेंगे। और जो New Tigor ev जो टाटा ने लॉन्च किया है 2022, उसके बारे में भी बात करेंगे कि उसमें क्या-क्या चेंजेस दिया है टाटा ने और क्या-क्या नहीं दिया है। तो पूरा वीडियो एंड तक देखना, और जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है Tigor ev के, उनको क्या-क्या अपडेट मिलने वाला है अपने गाड़ी में, वो भी आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो पूरा वीडियो गाइस एंड तक देखना। सो, सबसे पहले बात करते हैं जो टाटा ने New Tigor EV लॉन्च किए, जो face lift वर्जन है वो लॉन्च किया है, तो उसके अंदर क्या-क्या है। सो, सबसे पहले अगर आपको पता होगा, जब भी Nexon EV, normal Nexon EV आई थी तभी उसमें कुछ भी नहीं था। फिर टाटा ने लॉन्च किया nexonev मैक्स। फिर बहुत लोगों ने सोचा कि nexonev मैक्स में इतने सब फीचर्स है, नॉर्मल nexonev वालों को कुछ भी नहीं मिल रहा है। टाटा ने लॉन्च किया nexonev प्राइम, और वो प्राइम के चक्कर में जो एग्जिस्टिंग यूजर्स थे उनको software update के थ्रू Cruise Control दे दिया, रीजन मोड्स दे दिए और ये सब चीज़ें दे दिया। और भी सेम चीज़ विथ Tigor ev कस्टमर्स और Tigor ev जो face lift वर्जन आया है वो भी सेम है। कार एकदम आइडेंटिकल है, कुछ भी चेंज नहीं है गाड़ी में, ना ही कुछ अलग से सीटिंग में डिफरेंस है, कार के इंटीरियर्स में डिफरेंस है, वो कुछ भी नहीं है। Everything is same, is just कि आपको टाटा ने रीजन लेवल मोड्स दे दिए हैं Tigor ev में, और एक न्यू कलर जो आपको ऑलरेडी डिस्प्ले पे दिखा, अभी स्क्रीन पे दिखता होगा, न्यू कलर टाटा ने निकाला। एंड प्लस थोड़े बहुत जो फीचर्स जैसे Cruise Control हो गया, सबसे बड़ा चीज़ जो Cruise Control हो गया वो Tigor dot EV 2022 उसमें निकाला है टाटा ने। एंड प्लस जो Z Connect app से आप अपना वॉच वगैरह आप कनेक्ट कर सकते हो, अगर, अगर आपके पास स्मार्ट वॉच है, एप्पल वॉच है या कोई भी और कोई भी स्मार्ट वॉच है, उसके साथ में आप कनेक्ट कर सकते हो। प्लस इसके ऑटो हेडलैम्प्स है, जैसे कि अगर रात हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली हेडलैम्प चालू हो जाएंगे। And plus auto wipers, I guess auto wipers भी है, नॉट श्योर, ऑटो वाइपर्स भी है इसमें। तो ये सब चीज़ें हैं, I-TPMS वगैरह भी है, which is not that useful, but then ये सब फीचर्स है आपके पास में। तो जो टाटा ने 2022 वेरिएंट निकाला Tigor ev face lift, उसके अंदर टाटा क्लेम करता है 315 किलोमीटर्स का रेंज। वो इसके लिए है क्योंकि तो रीजन लेवल उन्होंने ऐड कर दिया, रीजन मोड्स ऐड कर लिया है, इसके लिए वो रेंज इतना बता रहे हैं। अगर एग्जिस्टिंग कस्टमर को भी अगर रीजन लेवल मिल जाएगा ये अपडेट के बाद में, तो उनको भी वही रेंज क्लेम होएगा। क्योंकि हम अगर जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है Tigor ev के, उनको रेंज जो टाटा ने क्लेम किया था that was three one two kilometres, और यहाँ पे सिर्फ तीन किलोमीटर बढ़ा के, that's only because of regen level. आपको रीजन मोड्स का ऑप्शन मिल गया है, उसकी वजह से तीन किलोमीटर टाटा ने बढ़ा के दिखाया है new face lift Tigor EV में। सो, अभी बात करते हैं एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को क्या मिलता है, एग्जिस्टिंग tigor ev कस्टमर्स को क्या मिलता है। So existing Tigor EV customers को मिलता है multi mode regen, regen level आप सेट कर सकते हो वन टू थ्री, जो भी आपको सेट करना है वो आप सेट कर सकते हो। अगर आपने nexonev का प्राइम अपडेट करने के बाद में वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ जाके देखना, तो वो सेम चीज़ आपको Tigor ev में मिलने वाली है। सेकेंड अपडेट जो आपको मिलने वाला है वो है T P M S, tyre pressure monitoring system, जो ज़्यादा काम का है नहीं, दैट्स अ सॉफ्टवेयर बेस्ड, तो वो ज़्यादा एक्यूरेट काम करता नहीं है। nexonev मैंने nexonev में भी हमने चेक किया तो ज़्यादा एक्यूरेटली काम नहीं करता है। दूसरा सपोर्ट जो आपको मिलने वाला है वो स्मार्ट वॉच कनेक्टिविटी का सपोर्ट मिलने वाला है, जो आप जेड कनेक्ट, अगर आपके फ़ोन में जेड कनेक्ट है, आपने एप्पल वॉच पहना है तो आप अपने एप्पल वॉच के साथ में जेड कनेक्ट कनेक्ट कर सकते हो। और अगर आपको डोर अनलॉक करना है, लाइट चालू करना है, वो सब चीज़ें आप स्मार्ट वॉच से कर सकते हो। But then the main point, Tigor EV existing customer users को Cruise Control नहीं मिलने वाला है, क्योंकि टाटा ने अब तक Cruise Control के बारे में कोई भी अपडेट नहीं दिया है। अगर आप Tigor ev के एग्जिस्टिंग कस्टमर हो तो अब तक Cruise Control का कुछ भी अता पता नहीं है। तो अगर टाटा अनाउंस भी करता है, we are just hoping this, we are just hoping, sure नहीं है, अगर टाटा अनाउंस भी करता है तो वो पेड में अनाउंस करेगा, क्योंकि तो अभी दो चीज़ें हैं यहाँ पे, मल्टी मोड रीजन के लिए भी टाटा को बटन लगाना पड़ेगा एक्स्ट्रा। अगर टाटा बटन नहीं लगा रहा है, वो सॉफ्टवेयर के थ्रू इनेबल कर रहा है, जो हमारे स्पीडोमीटर के यहाँ पे दो जो पुश बटन्स है उसके थ्रू अगर वो इनेबल कर रहा है रीजन तो अलग बात हो गई, बट then अगर टाटा को अलग से बटन्स लगाने पड़ रहे हैं स्टीयरिंग व्हील्स पे for cruise control and multi mode regen के लिए, तो naturally Tata will charge for that. We are not sure, अभी भी हमको श्योर नहीं है कि वो जो मल्टी मोड रीजन भी है वो कैसे अनेबल होने वाला है, चाहे वो बटन लगा रहा है टाटा एक्स्ट्रा या वो जो स्पीडोमीटर के यहाँ पे दो हमको पुश बटन्स मिलते हैं उसके थ्रू हम एनेबल कर सकते हैं। We are not sure about that. दिसंबर में इसका अपडेट वैसे चालू होने वाला है, ट्वेंटी एट दिसंबर से आप, अ, शोरूम में जाके अपडेट कर सकते हो ये सब चीज़ें। But then we will tell you to wait, बाकी लोगों का अपडेट होने दो, लेट्स सी क्या होता है। हम भी देखेंगे, अपडेट करने का ट्राई करेंगे पहले कि कैसा है ये सब अपडेट, उसके बाद में आपको रिव्यू देंगे। बट ये सब चीज़ें आपको टाटा अपने Tigor ev में दे रहा है। The only drawback is Cruise control जो आपको नहीं मिलने वाला है। लेट्स होप लेट्स होप कि Cruise Control का भी अपडेट हमको आ जाए। पेड भी हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है, बट Cruise Control मिल जाएगा, एक ऑफिशियल Cruise Control मिल जाएगा, that will be a good option. But let let's wait for Tata की अनाउंस, अगर आगे जाके अनाउंस करता है कि नहीं। सो, ये सब चीज़ें हैं गाइस जो आपको मिलती हैं। सो वी होप आपको वीडियो पसंद आया होगा and will see you in the next one.